जय हिंद। आइए हम कुछ एलिगेशन का अत्यंत आवश्यक क्वेश्चन को देखते हैं जो आपके एग्जामिनेशन के लिए, जैसे एसएससी, रेलवे, इन सभी एग्जामिनेशन के लिए इन सारे तरह के क्वेश्चन पर यदि पकड़ बनाया जाए तो काफ़ी महत्वपूर्ण रहेंगे ये प्रश्न। आइए एक एक करके हम लोग एलिगेशन के कुछ क्वेश्चन को देखते हैं। दिया गया, देखा जाए भाई लोग, कह रहा है कि एक बर्तन में दूध और पानी का अनुपात 7:3 है, दूसरे बर्तन में दूध और पानी का अनुपात 8:5 है। दोनों बर्तन के मिश्रण को किस अनुपात में मिलाया जाए कि इन्हें मिलाकर बने मिश्रण में दूध पानी का अनुपात 42:23 हो जाए। ये दिया गया है। तो देखा जाए ये क्वेश्चन जो है आपके एग्जामिनेशन में बराबर पूछा जाता है किसी ना किसी रूप से विद्यार्थीगण। आइए हम बताते हैं कि हम जान क्या रहे हैं। एक्चुअल में विद्यार्थीगण हम लोग यहाँ पढ़ क्या रहे हैं कि जैसे कि इस तरह से एक बर्तन में यदि अलग अलग दो बर्तनों के घोल को मिला दिया जाए, जैसे कि इसमें आपका दूध पानी का अनुपात है और इसमें आपका दूध पानी का अनुपात है, इन दोनों घोल को इसको हम मिला रहे हैं। इसमें आपका दूध पानी का अनुपात कितना है 7:3, इसमें दूध पानी का अनुपात क्या है तो 8:5। तो अलग अलग बर्तन से यदि दूध और पानी को मिला दिया जाए तो जो मिश्रण में घोल तैयार होगा ना, ये विद्यार्थीगण वो दे दिया गया कि मिश्रण में जो घोल तैयार होगा वो 42 अनुपात कितना 23। तो आपसे क्या पूछ रहा है कि ई बर्तन के लीटर का है और ई बर्तन दोनों के क्षमता का अनुपात पूछ रहा है कि आखिर इसका कितना लीटर क्षमता लें और इसका कितना लीटर मिलाएं कि वो 42 और 23 हो जाए। तो जब भी इस सिचुएशन में क्वेश्चन हो कि अलग अलग बर्तन भी दे दे और मिश्रण का मान भी दे दे, तो ऐसे प्रश्नों में हम लोग एलिगेशन लगाते हैं। जैसे पहला बर्तन में विद्यार्थीगण 7 है, 7 है दूध कितना में, तो टोटल में हर में, तो टोटल 10 में। दूसरा में दूध है 8 यूनिट, टोटल कितना में, तो सर 13 में। अब हमको ये पता चल गया कि सर मिश्रण में कितना है, तो मिश्रण में दूध 42 है, 42 है और बट्टा में कितना, तो सर टोटल हो जाएगा आपका कितना, तो 65 65 में। ये चीज क्रिया हम लोग कर लेंगे। अर्थात ये जो फ्रैक्शन बनाएंगे या तो हम पानी को लेकर बनाएंगे या हम दूध को भी लेकर फ्रैक्शन तैयार कर सकते हैं। लेकिन जब भी हम फ्रैक्शन तैयार करेंगे ना तो बेस में डिनोमिनेटर में टोटल वैल्यू होगा, बेस में टोटल वैल्यू होगा। अब क्या करेंगे कि बेस को हटाने के लिए इसको आसान करने, हालांकि ऐसे तिरछा तिरछी आप घटा के आंसर कर सकते हैं, लेकिन और आसान यदि बनाना चाहते हैं एलिगेशन तो सभी हर का एलसीएम ले लीजिए। यदि हम यहाँ से हर का एलसीएम ले रहे होंगे ना मेरे भाई लोग, तो एलसीएम हो जाएगा 130। एलसीएम किसका किसका, तो 10, 13 और 65 का। अब यदि 10 से हम लोग भाग देते हैं 13, तो 13 सते विद्यार्थीगण यह जो होगा 91 यूनिट होगा। ये 13 से भाग देंगे तो ये 10, तो ये हो जाएगा 80 यूनिट हो जाएगा। और 65 से भाग देंगे 2, तो ये जो हो जाएगा ये आपका 84 यूनिट होगा। अब विद्यार्थीगण ना तो हमको इस फ्रैक्शन से मतलब है, ना तो इस फ्रैक्शन से मतलब है और ना ही इस फ्रैक्शन से। अब मतलब है 91, 80 और 84 से। तो अब जो आएगा वो आंसर आएगा। तो इधर से घटेगा तो ये हो जाएगा 84 में 80 तो 4, और इधर जब 91 में 84 घटेगा तो ये हो जाएगा 7। अर्थात ये जो 4:7 आया ना, वो बर्तन का, ये 4 लीटर का सर बर्तन है और ये 7 लीटर का। जानते तो हैं बहुत सारे विद्यार्थी बनाने, लेकिन ये बोल क्या रहा है, ये कह रहा है प्रश्न क्या, ये बहुत कम विद्यार्थी जानते हैं। ये 4 लीटर का है और ये 7 लीटर का। चलिए अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। अगला प्रश्न में दे दिया गया है, ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर 11 गुना भारी है सोना पानी से, तांबा 18 गुना। तो ये बड़ा आसान है। यहाँ पर विद्यार्थीगण 11 गुना भारी है और ये तांबा पानी से 18 गुना भारी है, लेकिन मिला देने पर कितना, 8 गुना भारी है। तो 8 हम लोग बीच में और अंतर यहाँ पर लिखेंगे तो इधर हो जाएगा 10 और इधर का जब अंतर लिखेंगे तो ये 3, अर्थात आंसर होगा हमारा 10:3। आंसर होगा हमारा 10:3। चलिए अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन में दे दिया गया विद्यार्थीगण, एक बर्तन में रिफाइंड तेल पूर्णतः भरा जाता है और 1/4 रिफाइंड तेल निकाल लिया जाता है, 1/4 निकाल लिया जाता है और उसके जगह पर सरसों का तेल भर दिया जाता है। यह प्रक्रिया 4 बार दोहराई जाए। तो हम कहें कि सर 1 बट्टा में 4 हम निकाल रहे हैं, 1/4 निकाल रहे हैं, तो बच कितना रहा होगा, तो सर 3/4 रहा। तो हम क्या है कि ये सर निकालें तो ये बच रहा होगा, तो हम ऐसे करें कि सर 4 से 3 बच रहा होगा और फिर सर 4 से 3 बच रहा होगा, 4 से 3, ये क्रिया विद्यार्थीगण हम 4 बार की। तो हम ये कह सकते हैं कि सर 4 बार की यानी पावर हम 4 डायरेक्ट हम दे दें। यदि पावर 4 आप डायरेक्ट दे रहे होंगे तो आप इधर हो जाएगा, इसका पावर 4 जो होगा 256 यूनिट हो जाएगा और यहाँ पर जब पावर 4 दे रहे होंगे तो ये हो जाएगा इधर 81 यूनिट हो जाएगा ऐसा। अब आके अंत में मिश्रण में 10 लीटर रिफाइंड तेल बचता है, तो बचा हुआ भाग बर्तन में की क्षमता क्या है। तो अब विद्यार्थीगण बचा हुआ भाग यानी आपको 81 यूनिट का मान विद्यार्थीगण दे दिया गया है कि 10, 81 यूनिट का मान दे दिया है कि जो बचा हुआ है 81 जो कि 10, 256 का मान पूछ रहा है, तो 256 का मान क्या हो जाएगा, तो सर 10 और बट्टा में हो जाएगा 81 और गुने 256 यूनिट हो जाएगा। तो यदि हम इसे गुना करेंगे तो ये हो जाएगा 2560 और बट्टा में कितना 81 लीटर। तो ये हमारा करेक्ट आंसर कहलाएगा बी नंबर। चलिए विद्यार्थीगण अगला क्वेश्चन। यहाँ पर विद्यार्थीगण हमारा ये हमारा 2560 और बट्टा में 81, आंसर होगा सी नंबर, आंसर होगा सी नंबर। चलिए अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन में दे दिया है किन तीन कंटेनर है जिनके आयतन का अनुपात 2, 3, 4 है और ये स्प्रिट और विद्यार्थीगण पानी से भरे हुए हैं। ठीक है, कह रहा है कि पहला में 4:1 है, दूसरा में 11:4 है और इसमें विद्यार्थीगण 7:3 है। तीनों कंटेनर के मिश्रण को एक बड़े कंटेनर में मिला दिया जाए, परिणामिक में स्प्रिट और पानी का अनुपात क्या है। तो ऐसे में विद्यार्थीगण क्या है, जैसे कि हमको पता है कि सर पहला में जो है 4:1 है, तो इसका हम अनुपातिक योग लिख देंगे 5। दूसरा में कितना है तो 11:4 है, तो इसका अनुपातिक योग लिख देंगे सर 15। और इसमें कितना है 7:3 है और इसका अनुपातिक योग कितना लिख देंगे 10। ऐसा विद्यार्थीगण माहौल तैयार होगा। अब हम लोग करेंगे क्या कि इन सारे का विद्यार्थीगण एलसीएम ले ले। यदि तीन सारे का एलसीएम ले रहे होंगे तो आप समझ गए होंगे कि एलसीएम सर होगा 30, 30 एलसीएम ले लेना है। और जितना इनका क्षमता दे दिया आगे में गुना, जैसे इसका क्षमता 2 यूनिट है, इसका क्षमता 3 यूनिट है, इसका क्षमता कितना 4 यूनिट है। यदि हम 5 से भागा देंगे तो 6 बार में 6 लाकर इसमें गुणा करके अंदर मान प्राप्त करें। 15 से देंगे तो 2 2 ला के गुणा करके मान प्राप्त करें। 10 से भागा देंगे तो 3 3 ला के गुणा करके, तो यदि 6 से गुणा करेंगे तो ये 12, 6 से गुणा करेंगे 12, बरचो कितना हो जाएगा 48, और ये विद्यार्थीगण 12 एकम कितना हो जाएगा 12। यहाँ से देंगे तो सर ये 6, तो ये हो जाएगा 66, और यहाँ से विद्यार्थीगण देंगे 6 चौका कितना हो जाएगा 24, यहाँ से देंगे तो ये हो जाएगा 12, 12 सते 84, और ये हो जाएगा 12 तिया कितना 36। ऐसा माहौल विद्यार्थीगण तैयार होगा। ये को यदि जोड़िएगा तो ये हो जाएगा टोटल 198, और यदि विद्यार्थीगण इसको पानी को स्प्रिट को जोड़िएगा तो 198 और पानी को जोड़िएगा तो ये हो जाएगा 72। इसको काटिएगा तो ये 11 अनुपात कितना होगा 4, यानी करेक्ट आंसर होगा 11:4। करेक्ट आंसर होगा 11:4। चलिए अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन दे दिया गया है, कहा गया कि दो समान ग्लास में 1/3 और 1/4 दूध भरे हैं, तो 1/3 और विद्यार्थीगण 1/4 दूध भरे हैं और शेष पानी से भर के मिला दिया जाए, तो शेष पानी तो ऊपर में उधर हो जाएगा 2/3 पानी और इसमें हो जाएगा 3 बट्टा में कितना 4 पानी, इधर पानी, तो इधर जब जोड़िएगा तो ये हो जाएगा सर ऊपर में हो जाएगा 7 और नीचे में हो जाएगा कितना तो 12, और इधर जोड़िएगा तो ये हो जाएगा 8 और 9 17 और बट्टा में क्या हो जाएगा 12। तो मिलाने पर जो दूध और पानी का अनुपात होगा 7:17, मिलाने पर जो दूध पानी का अनुपात होगा 7:17। चलिए यहाँ तक विद्यार्थीगण, मिलते हैं अगले क्लास में। जय हिंद, जय भारत।